सो हे दोस्तों, my name is Lakshay Kaushik, you know me as Lakshay Medic. मैं एक सेकेंड ईयर मेडिकल स्टूडेंट हूँ at the prestigious Vardhaman Mahavir Medical College and आज मेरा बर्थडे है। अपने जन्म दिवस पर मैं आपसे कुछ ऐसी बातें शेयर करना चाहता हूँ जो कि बहुत दिनों से मेरे मन में थी और मैं लगभग छः महीने से क्यों YouTube पे एक्टिव नहीं था और कुछ Medical college की रियलिटी जो आपको मैं बताना चाहता हूँ। सो, मैंने Neet दो हज़ार इक्कीस दिया था जो कि मेरा दूसरा अटैम्प्ट था, यानी पहला ड्रॉप था। उससे पहले मैंने Neet दो हज़ार बीस दिया था जिसमें मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ था क्योंकि मेरी कोचिंग बहुत ज़्यादा बेकार थी एंड जो मेरा स्कूल था वो और भी ज़्यादा बेकार था एंड मोर ओवर मेरी भी गलती थी, तो इसकी वजह से मेरा Neet नहीं निकला। लेकिन Neet टू थाउजेंड ट्वेंटी वन में सिक्स सिक्सटी थ्री स्कोर करे थे, two thousand three hundred thirty seven rank score करी थी। तो Neet करने के बाद में मेरी लाइफ डेफिनेटली चेंज हुई, काफ़ी चेंज हुई और मेरे अंदर कॉन्फिडेंस भी काफ़ी ज़्यादा आया। मैं पब्लिकली बोल पाता था लोगों के सामने काफ़ी ज़्यादा। वो तो मेरे अंदर था भी पहले से, लेकिन वो और ज़्यादा बढ़ गया। मैं अपने आप को जिस तरीके से परसीव करता था वो काफ़ी ज़्यादा चेंज हुआ। सो बेसिकली काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव चेंज आया मेरी लाइफ में। लेकिन मैंने जल्दी रियलाइज़ किया कि मैं जिस कॉलेज में पढ़ता हूँ वहाँ पे ऐसे ऐसे लोग आते हैं जिनकी इनकम कम से कम सवा लाख थी। मेरे जैसे लोग काफ़ी कम ही थे जो मतलब मेरे जैसे फाइनेंशियल बैकग्राउंड से आते थे उधर। एंड मतलब ज़्यादा से ज़्यादा इनकम की बात करूँ तो मतलब ऐसे भी लोग थे जिनके खुद के हॉस्पिटल्स थे एंड उनकी इनकम तो मतलब नेक्स्ट लेवल है। सो मैं ये नहीं कह रहा कि मतलब हाँ उनकी इनकम ज़्यादा है तो इससे कुछ हो जाता है, लेकिन डेफिनेटली आपको आगे एक चीज़ बताना चाहता हूँ। मैं बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिटिव था, तो इसलिए फिर मैंने Neet निकालने के बाद में एक YouTube चैनल भी स्टार्ट करने की कोशिश करी, because कोई चीज़ हो सकती है तो मतलब मैं क्यों नहीं कर सकता उसे। तो मैंने YouTube चैनल स्टार्ट किया एंड सून I realised जो भी सारे यूट्यूबर्स होते हैं YouTube के ऊपर उन वो वही लोग होते हैं लगभग जिनकी इनकम काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है एंड जो मतलब मेरे जैसे मिडिल क्लास फैमिली से नहीं आते, जिनके पास पहले से मैकबुक होता है, आईपैड होता है, आईफोन होता है, हार्ड डिस्क होती है, डी एस एल आर होता है साठ अस्सी हज़ार का, वही लोग हैं जिनके पास इतना अच्छा इक्विपमेंट है और जो इतना अच्छा कंटेंट बना पा रहे हैं। उनके पास एक अनफेयर एडवांटेज था। वो फॉरेन ट्रिप्स पे जा रहे हैं, उनका पूरा मतलब लेटेस्ट फैशन से वार्डरोब भरा हुआ है, लाइक वो बहुत ही फ्रीक्वेंटली शॉपिंग करने जाते हैं, वो इंस्टाग्राम पे अपनी लाइफ दिखाते हैं, इन्फ्लुएंसिंग करते हैं। ऐसे ही जो यूट्यूबर्स होते हैं उनका घर ही स्टूडियो जैसा दिखता है, जैसा मैंने बताया पहले से उनके पास सारा इक्विपमेंट होता है। तो इसकी वजह से एक अनफेयर एडवांटेज क्रिएट होता है। जो लोगों के फाइनेंशियल बैकग्राउंड अच्छे होते हैं वही इस फील्ड के अंदर अच्छा कर पाते हैं। लोगों के पास आईफोन इलेवन है तो वो आईफोन फोर्टीन प्रो मैक्स पे अपग्रेड कर रहे हैं। सो लाइक और मेरे पास क्या है, मैं आठ मेगापिक्सल के कैमरे से व्लॉग शूट कर रहा हूँ। एंड जिनके पास लगभग जो मतलब इंस्टाग्राम नहीं कर रहे हैं, YouTube नहीं भी कर रहे हैं, उनके पास आईफोन है। एंड मेरे को it felt really weird. मेरे को ऐसे नहीं बोल रहा कि मतलब उनके आ, मम्मी पापा के पास पैसा है तो मतलब कोई बुरी बात है, ऑब्वियसली उन्होंने मेरा तो कुछ नहीं बिगाड़ा ना, लेकिन फिर भी मेरे को इतना, मैं जो इतने सारा एफर्ट्स डाल रहा हूँ एंड कोशिश कर रहा हूँ लोगों के सामने कैमरा उठाकर व्लॉगिंग कर कर, और मेरे को इतनी टॉक्सिसिटी झेलने को मिलती थी जो मैं बता नहीं सकता आपको। Medical college में आओगे तो आपको और पता चलेगा। तो ये सब झेलने के बावजूद, इतना सोशल ऑकवर्डनेस जो झेलने के बावजूद, हिम्मत करने के बावजूद ऐसी ऐसी चीज़ें करता था मैं, लाइक पब्लिक में व्लॉग बनाना, फेस्ट में इतनी सारी भीड़ है उनके सामने व्लॉग बनाना, ये सब करने के बावजूद आपको रिजल्ट्स नहीं मिलते हैं। आप ये देखते हो कि आपके पास आठ मेगापिक्सल का कैमरा है दस ग्यारह हज़ार का, एंड आप उससे चीज़ें शूट कर रहे हो, एंड वो बंदा जिसको मतलब इंस्टाग्राम करना ही नहीं है, youtube नहीं करना है, कुछ नहीं करना है, उसके पास आईफोन पड़ा हुआ है। तो आपको रिजल्ट्स नहीं मिलते हैं because obviously मेरी दस अस्सी पिक्सल की वीडियो कौन देखेगा जो इतनी ग्रेनी और आठ मेगा पिक्सल से शूट हुई हुई है। ऑब्वियसली कोई four K H D R Dolby Vision वाली वीडियो देखेगा, जो डी एस एल आर से बना रहा है वो उसकी वीडियो देखेगा, जिसके पास एडिट करने के लिए मैकबुक है, घर पे कंप्यूटर है, घर ही स्टूडियो जैसा है। ऐसे लोग हैं जो मतलब फैमिली ट्रिप्स पे फॉरेन जाते हैं। सो बेसिकली ये अनफेयर एडवांटेज देख के बहुत ही ज़्यादा डिमोटिवेटेड फील होता है किसी बंदे को जो ऐसे मतलब इंडस्ट्री में घुसने की कोशिश करता है। मैं कितनी कोशिश कर लूँ लेकिन ऑब्वियसली मैं उनसे आगे नहीं बढ़ पाऊँगा। मैं वो सारी चीज़ें कर रहा था जिससे मेरे पापा के पैसे ना लगे, हिम्मत दिखाना और ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी एडिटिंग करना, और मेरा जो कैमरा था वो इतना बेकार था तो मेरे को कॉम्पनसेट करने के लिए स्टेबलाइजेशन लगानी पड़ती थी थर्ड पार्टी ऐप से, जिसमें तीन चार घंटा लग जाता था एडिटिंग से पहले। फिर एडिटिंग और अच्छी करनी पड़ती थी कॉम्पनसेट करने के लिए, ज़्यादा से ज़्यादा इफेक्ट्स लगाना, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो इफेक्ट्स लगाना, ऑडियो इफेक्ट्स लगाना, इतना ज़्यादा टाइम एफर्ट्स लगाने पड़ते थे। और उसके बावजूद आप देखते हो कि जो रिजल्ट आया वो आया गोबर ही, because कैसे आप आठ मेगापिक्सल के कैमरा से या फिर बेकार इक्विपमेंट से लोगों से कम्पीट कर लोगे जिनके पास लाइक इतना सारा इक्विपमेंट है। एंड बेसिकली I felt कि मेरे जैसे लोग भी हैं Medical college में जो मतलब मेरे जैसे फाइनेंशियल बैकग्राउंड से आते हैं, वो उन्होंने भी Neet क्रैक किया है, लेकिन मेरे जैसे जो फाइनेंशियल बैकग्राउंड से आते हैं उनके घर में बहुत बड़ी बात हो जाती है। मतलब आप एक्सपेक्ट कर रहे हो कि मतलब हाँ सरकारी नौकरी लग जाए किसी कांस्टेबल की भी या क्लर्क लेवल की कोई नौकरी लग जाए, घर वाले बस इस पर खुश हो जाएंगे और आप डॉक्टर बन जाते हो और घर वालों को तो मोर देन इनफ हो जाता है ना, हाँ बस और क्या चाहिए ज़िंदगी से। लेकिन मेरे लिए बस इतना करना काफ़ी नहीं था, और ये लालच नहीं था पैसों का, ये कुछ बड़ा करने का जुनून था। मैं नहीं चाहता था कि लोगों ने बस जितना बता दिया है मेरे को कि तेरी आंखें हैं तो इतने ही सपने देख सकता है, मैं बस उतने सपने नहीं देखना चाहता। मैं क्यों एक यूट्यूबर नहीं बन सकता जिसके एक मिलियन सब्सक्राइबर्स हो? मैं क्यों वो सारी चीज़ें नहीं कर सकता जो वो लोग कर रहे हैं जिनके माता पिता के पास पैसा है। अल्टीमेटली मेरे टाइप के जो लोग होते थे वो भी इधर होते थे, लेकिन वो स्मॉल के लिए सेटल हो जाते हैं, यहाँ पे आते हैं एंड उनको लगता है कि उन्होंने कुछ बहुत बड़ा अचीव कर लिया है, एंड फिर वो बस वही उधर जो आपको मिल रहा है छोटी मोटी चीज़ें, आप बस फिर फेस्ट में जा रहे हैं, एग्ज़ाम पास कर रहे हैं एंड मतलब अच्छे नंबर भी ला रहे हैं, और बस Mbbs में आके फिर छोड़ दिया उन्होंने मेहनत करना कि दोस्तों के साथ मज़े कर रहे हैं, एक बैलेंस लाइफ जी रहे हैं। नहीं, मेरे को नहीं चाहिए था ऐसे बैलेंस्ड लाइफ। मैं हसल कल्चर के बारे में बात नहीं कर रहा हूँ कि मैं बहुत ज़्यादा मेहनत करूँगा ये वो फोड़ूंगा, लेकिन क्या करूँ मैं, मेरे को पार्टी करना, और मतलब दोस्तों के साथ घूमना, जब तक आपने खुद को कुछ इस्टेब्लिश नहीं किया है और आपने कुछ ऐसा नहीं किया है जो कि आप सोच रखे हो कि हाँ ऐसा हो सकता है, लेकिन आपने उसको असल में करके नहीं देखा कभी। ये है ना फ़न तो लाइफ का। जो हैप्पीनेस होती है वो तो ये होती है, आप ज़्यादा से ज़्यादा पेन सहो, उस पेन को सहने के बाद जो आपको प्राउड फीलिंग आती है वो होती है हैप्पीनेस। तो मैंने Neet किया, मैं बहुत ज़्यादा मतलब डिप्रेशन से गुजरा, एंग्जाइटी से गुजरा, और उसके बाद में फाइनली जिस तरीके से अपने आप को देखते हो, परसीव करते हो, वो चेंज होता है, तब आपको हैप्पीनेस फील होती है और वो काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग टर्म होती है। तो बेसिकली बस ऐसा ही होता था कि जिनके पास ज़्यादा इक्विपमेंट है वो यूट्यूबर्स बन रहे हैं या मतलब सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसिंग कर रहे हैं, ज़्यादातर ऐसा होता है, कुछ एक्सेप्शंस भी हो सकते हैं। और जो मेरे टाइप के लोग होते थे वो स्मॉल के लिए सेटल कर रहे थे। ऐसा कोई था ही नहीं कि मतलब मैं जिसको देखूं कि हाँ ये मेरे जैसे फाइनेंशियल बैकग्राउंड से आता है और इसने कुछ अलग कर दिया youtube पे, because वो अनफेयर एडवांटेज की वजह से ऐसा हो ही नहीं पाता था कि कोई लेवरेज उठा पाए। सो बेसिकली अगर आप इन्फ्लुएंसिंग इंडस्ट्री में यूट्यूबर बनना चाहते हो तो आपके पास कम से कम बीस पच्चीस हज़ार का फ़ोन तो होना ही चाहिए, अच्छे से काम करे, जिसका कैमरा क्वालिटी काफ़ी अच्छा हो, उससे आप स्टार्ट करना चाहिए आपको, और उसके बाद में आप मतलब इंक्रीज़ कर सकते हो। लेकिन लाइक मैं आठ मेगापिक्सल से वीडियो बनाता था तो उसमें मतलब बहुत ही बेकार वीडियो बनती थी एंड फिर मेरा मन ही नहीं करता था, because मैं भी पैशनेट था कंटेंट को लेके, और मेरे को जब इतना बेकार व्लॉग दिखता था तो मेरा खुद ही मन नहीं करता था कि यार ये क्या ही बनाऊँ मैं व्लॉग। बाकी वो अनफेयर एडवांटेज देख के मैं और डिमोटिवेट हो जाता था। So this was the reason कि मैं छः महीने से youtube पे क्यों एक्टिव नहीं था, because वो अनफेयर एडवांटेज को मैं कभी कम्पीट कर ही नहीं पाता। उसको पार करने के लिए मेरे को इतना टाइम तो लगा एटलीस्ट। ज़रूर मैंने फर्स्ट ईयर से बहुत पहले से मतलब Neet निकला मेरा, उसके बाद से मैंने चालू कर दिया था youtube करना, लेकिन वो अनफेयर एडवांटेज क्लियर करने के लिए आपको एक टाइम लग ही जाता है। मैं अब पेरेंट्स को ज़्यादा से ज़्यादा कितना ही मनाऊँ, उन लोगों को वो बात समझ में नहीं आएगी कि तू अब M B B S में पढ़ाई करना, इस पर पढ़ाई पे ध्यान दे, तो youtube वगैरह क्या कर रहा है, इंस्टाग्राम वगैरह इस पर क्या तेरे को करना है। लेकिन इसके साथ साथ ये करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, because two thousand twenty three में आप जी रहे हो। तो मैंने लगभग दो साल ढाई साल हो गए मेरे को, तब से पैसे बचा रहा हूँ। I think शायद मैं अपनी एक जर्नी चालू कर पाऊँगा, शायद मैं आईफोन ले पाऊँ, मेरे को पक्का नहीं पता। लेकिन आप नोटिफिकेशन ऑन कर सकते हो चैनल की, मतलब फोर्स नहीं कर रहा, लेकिन अगर आपको पता करना है कि मैंने आईफोन लिया कि नहीं लिया, क्योंकि अभी तो मेरे को खुद भी श्योर नहीं है। मेरे पास एक आईपैड ज़रूर था जिससे मैं एक ही वीडियो बना रहा हूँ, लेकिन वो भी ऑब्वियसली उससे व्लॉग नहीं हो सकता। और वो आईपैड भी मैंने इसलिए लिया था, आप बोलोगे कि अरे आईपैड का तो पैसा है तेरे पास, वो आईपैड इसलिए लिया था क्योंकि मैंने दो लाख कोचिंग के बचाए थे एंड उसके बजाय मैंने घर पे बैठ के प्रिपरेशन करी थी। वो जो दो लाख बचे थे तो मैंने बोला था पापा से पहले कि फिर आप मेरे को बाद में आईपैड दिला देना, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होता है पीडीएफ्स पढ़ने के लिए, नोट्स बनाने के लिए। तो ऑब्वियसली वो एक M B B S में आके मैंने जो स्टेबिलिटी दी थी घर वालों को, उसके बदले मैंने आईपैड मांगा था जो कि एजुकेशन के लिए था ऑब्वियसली। तो बस मेरे को यही कहना था एंड आपको यही बताना था कि जो मेडिकल कॉलेजेस होते हैं, फिर अच्छे अच्छे इंस्टीट्यूट्स होते हैं जैसे आई I Ts भी होते हैं, उसकी ये रियलिटी होती है कि आप यूट्यूबर्स को देखते हो वहाँ पे कि वो रोज़ शॉपिंग पे जा रहे हैं, कोई ट्रिप्स पे जा रहे हैं, कुछ बंदे तो फॉरेन ट्रिप्स भी व्लॉग बना देते हैं। ऐसा असल में नहीं होता है। एक क्राउड होता है जो कि बैच में बहुत ज़्यादा लाइक अमीर टाइप का होता है। अभी तक तो मैंने जितने यूट्यूबर्स को देखा है वो अमीर लोगों को ही देखा है, उनके घर में कम से कम इतना तो हो कि सवा लाख की इनकम हो। मैं लाइक अपनी मिडिल क्लासनेस को लेके सिंपैथी लेने नहीं आया हूँ, बट ये reality है। अगर आपको लग रहा है कि आप Medical college में आ जाओगे और आपकी लाइफ एकदम चेंज हो जाएगी, आप वैसा करने लगोगे जैसा कि आप यूट्यूबर को देख रहे हो जिसको आप फॉलो कर रहे थे, तो ऐसा नहीं होगा ऑब्वियसली, because ultimately वही लोग यूट्यूबर बनते हैं। इन लोगों को मतलब सेल्फ डाउट नहीं होता जिनके पास इतना इक्विपमेंट होता है या पहले से इतना फाइनेंशियल सपोर्ट होता है फैमिली का, क्योंकि आपको एक सेल्फ डाउट भी रहता है अपने अंदर फिर कि आप सच में कर सकते हो कि नहीं, आपको हिम्मत ही नहीं रहती है, वो अलग चीज़ होती है कि आप सच में कर सकते हो क्या ये जो कि मतलब वो अमीर टाइप के बच्चे कर रहे हैं। इसको मैं एंड करना चाहूँगा गुलजार साहब की एक शायरी से कि ए उम्र कुछ कहा मैंने पर शायद तूने सुना नहीं, तो छीन सकती है बचपन मेरा मगर बचपना नहीं। हर इंसान का दिल बुरा नहीं होता, हर इंसान बुरा नहीं होता, बुझ जाते हैं दिए कुछ तेल की कमी से, हर वक्त कसूर हवा का नहीं होता।